डोमेन नेम्स की हमने पहले बात की कि वो छोटे हों, यादगार हों और यूनिक हों तो वो अच्छे रहते हैं। मैं आपको दोबारा करेक्टरिस्टिक्स दिखा देता हूँ कि ये अगर आप 4-5 करेक्टरिस्टिक्स अपनी डोमेन लेते हुए अगर याद रखें तो आपको आसानी होगी, डोमेन आपकी अच्छी रहेगी। लेकिन एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है डोमेन लेते हुए जो याद रखना होता है, वो ये कि अगर आप अपने डोमेन में ही अपना कीवर्ड डाल दें तो उसमें आपकी इम्पैक्ट डबल हो जाता है या काफ़ी गुना बढ़ भी सकता है। तो फॉर एग्जांपल ये अगर आप में ABC mobiles, अगर हम स्टोर की बात करें तो ABC mobiles मैं शायद abc.com खाली ले लेता, लेकिन चूंकि मोबाइल्स की मेरी दुकान थी तो मैंने abcmobiles.com ली ताकि ABC के साथ थोड़ा डिस्क्रिप्टिव नाम भी आ जाए कि मोबाइल्स है। लेकिन इसको मैं मज़ीद कैसे बेहतर कर सकता था? अगर मैंने उस वक्त कीवर्ड सर्च कर ली होती तो मैं पहले ही समझ जाता कि लोग मोबाइल्स नहीं ढूंढते, मोबाइल स्टोर ढूंढते हैं। और अगर मेरी रिपेयर की शॉप है तो मैं मोबाइल रिपेयर्स की शायद लोग सर्च करते हैं। तो इसी डोमेन को अगर मैं बेहतर करूं तो abcmobiles.com को मैं abcmobilestore.com भी तो ले सकता था, abcmobilerepairs.com भी तो ले सकता था। डिपेंडिंग ऑन कि मेरा बिजनेस क्या है, मैं अपने डोमेन में अपना कीवर्ड अगर डाल दूँ तो मेरी ज़िंदगी आसान इस तरह से हो जाती है कि गूगल को आसानी होती है आपको आइडेंटिफाई करने में कि भाई आपका बिज़नेस क्या है, आपकी ऑडियंस क्या सर्च कर रही होगी। और अगर कोई भी बंदा लिखे कि जी मोबाइल स्टोर इन लाहौर या मोबाइल स्टोर इन Pakistan, तो मेरी चूँकि नाम डोमेन में ही नाम है या नाम में ही मेरा कीवर्ड है, तो क्या होगा कि गूगल मुझे रैंक बेहतर करेगा, क्योंकि वो देखेगा कि इसकी डोमेन में भी नाम है और वो कीवर्ड यही लोग सर्च कर रहे हैं। वो उनको उसको लगेगा कि लोग मेरा नाम ही सर्च कर रहे हैं, जबकि वो मेरा नाम तो है लेकिन उसमें मेरा कीवर्ड भी मेरे नाम में ही शामिल है। इसकी एग्जांपल मैं आपको अपनी कंपनी से भी दे सकता हूँ कि लोग जब digital marketing की एजेंसी ढूंढते हैं तो वो digital marketing या digital marketing Pakistan लिखते हैं। तो मेरी कंपनी का नाम भी digital marketing Pakistan है और उसमें digitalmarketing.pk domain में ये अवेलेबल थी, वो मैंने ले ली। सो उससे फ़ायदा ये होता है कि मेरा कीवर्ड जो कि digital marketing है वो भी मेरे पास है एज अ डोमेन, और जबकि digital marketing Pakistan को लिखे तो वो भी digital marketing Pakistan के अगेंस्ट ऑप्टिमाइज्ड है, और चूंकि .pk है तो वो ऑटोमेटिकली सेंस बन जाती है कि digitalmarketing.pk या digital marketing Pakistan बेसिकली एक ही चीज़ का नाम है। तो असल में होता ये है कि जिसको marketing चाहिए या जिसको digital marketing एजेंसी हायर करनी है, वो ये कीवर्ड जब लिखेगा तो गूगल इस नाम को बेहतर समझते हुए वो पहले ही रैंक कर लेगा। आप अपने बिज़नेस को अंडरस्टैंड करें कि उसकी एंड ऑडियंस क्या है। ये पॉसिबल तब है जब आप पहले seo से स्टार्ट करें। तो अक्सर जो यहीं पर एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर लोग SEOs को हायर करते हैं बहुत देर बाद जाके कि पहले हम बिजनेस खड़ा करेंगे, पहले हम वेबसाइट खड़ी करेंगे, फिर जाके हम SEO को हायर करेंगे। मैं इस चीज़ से इख्तिलाफ़ रखता हूँ। मैं इसलिए कहता हूँ कि सबसे पहले आप मार्केटर या कम अज़ कम SEO को हायर करें, ताकि वो आपको नाम सोचते हुए ये बता सके कि भाई अगर आप नाम अपना ABC mobiles रख रहे हैं या digital marketing कंपनी को रखना चाह रहे हैं, तो बजाय इसके कि आप कुछ और रखें, आप कीवर्ड रिसर्च करें, वो देखें कि लोग क्या सर्च करते हैं, और वो जो सर्च करते हैं वही सर्च को अगर आप अपना नाम बना लें तो इतनी आइडियल सिचुएशन होती है कि जब भी लोग अपनी ज़रूरत सर्च करेंगे वो ज़रूरत बेसिकली आपका नाम ही होगा। तो वो ज़रूरत जब आपका नाम बन जाएगा, उससे आपकी रैंकिंग बढ़ जाएगी, ट्रैफिक बढ़ जाएगी, और आपको दुनिया में हज़ारों कीवर्ड्स पर रैंक करने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप एक अच्छे कीवर्ड पर रैंक कर जाएंगे तो आपका बिजनेस काफ़ी गुना मल्टीप्लाई हो जाता है। ये चीज़ अपने बिजनेस में भी अडॉप्ट करें, ये चीज़ अपने क्लाइंट को भी सजेस्ट करें, डिपेंडिंग ऑन कि अगर उसने अभी बिजनेस स्टार्ट करना है, उसने अभी डोमेन स्टार्ट करनी है, तो आप ये भी एक फैक्टर उसको बता सकते हैं कि भाई नाम रखो, लेकिन अगर कीवर्ड डाल दोगे तो नाम ज़्यादा बेहतर हो सकता है।